राजस्थान के सिरोही में ग्राम विकास अधिकारी भरती परीक्षा का पेपर आउट हो गया माफिया ने सिरोही के पवेलियन राजकिये बालिका सीनियर सेकेंडरी स्कूल सहित कई सेंटरों पर आनसकी वाक्सेप के माध्यम से विजवा दिये पुलिस ने गैंग के दो युवक और एक महिला अभ्यर्थी को गिरफतार किया है जो पुलिस की चेकिंग में पकड़े गए ब्राइवर से पूछताच में कई चोकाने वाले खुलासे हुए हैं यह भी सामने आया है कि महिला अभ्यर्थी के पती से माफिया ने 15 लाख रुपे एडवांस लिये थे अनाधरा थाना अधिकारी गीता सिंग ने बताया कि मंगलवार को पेपर आउट कराने वाले गिरोव के दो सदस्य प्रवीन कुमार, प्रकाश गोदारा और एक महिला परीक्षार्थी इंदू बाला को गिरफतार किया गया तथा आन्या आरोपियों की तलाश की जा रही है नाकाबंदी तोड़कर भागा नकल गिरोव का सदस्य वीडियो की परीक्षा में नकल गिरोव की धरपकड के लिए ASP डॉक्टर देवेंद्र कुमार शर्मा, सिरोही DSP पारस राम चौदरी ने टीमों का गठन किया था पुलिस टीम ने नाकाबंदी कर रखी थी ASP धर्मेंद्र सिंग ने बताया की वहानों को रोपकर तलाशी ली जा रही थी अनाद्रा थानादिकारी गीता सिंग ने विलांगरी गाउस से आगे हाईवे पर काले रनकी स्कापियों को रोका वहाँ मौका पाकर ड्राइवर भाग गया जिसको पीछा करके उसे पकड़ा गया पूच्टाच में उसने अपना नाम प्रवीन कुमार निवासी जालोर बताया गाड़ी की तलाशी में इंदुबाला पत्मी राजेंद्र विश्णोई का वीडियो परीक्षा के एड्मिट कार्ड की फोटो कॉपी मिली जिसे थाने लाकर ड्राइवर प्रवीन से पूच्टाच की गई पूच्टाच में प्रवीन ने बताया की राजू इराम प्रकाश गोदारा और अशो कुर्फ प्रकाश ने परीक्षा का पेपर आउट करवाने के लिए सोमवार रात मीरपुरा के पास एक धानी में रोका था वहाँ इंदुबाला और अन्य अभ्यर्थियों को भी ठेहराया गया था रात को पेपर आउट नहीं करवा पाए सोमवार सुबा हलग अलग अलग गारियों से अभ्यर्थियों को सेंटर पर छोड़ा गया इंदुबाला को राजकिय बालिका सीनियर सेकंडरी स्कूल पवेलियन छोड़ा गया एडवांस दिये 15 लाख पुलिस टीम राजकिय बालिका सीनियर सेकंडरी स्कूल पहुची सेंटर पर इंदुबाला पहली पारी की परीक्षा दे रही थी उसे हिरासत में लिया गया फिर पूच ताच हुई इंदुबाला के पती लादूराम ने राजू इराम, प्रकाश गोदारा और प्रकाश भेरानी से पेपर आउट करवा कर आंसर के दिलवाने की बात की थी प्री और मैंस दोनों का पेपर आउट करवाने के बदले राजू इराम को 15 लाख रुपे एडवान्स दिये थे रविबार की शाम पती ने मीरपुरा की धानी में छोगा था वहाँ अन्य परीकशार्थी भी ठहरे थे पेपर आउट नहीं होने पर सभी परीकशार्थियों को सुबह सेंटर पर छोड़ दिया गिरोह के तीनों सदस्यों ने सेंटर पर ही आंसर की भेजने का प्लान बनाया आरोपियों ने सेंटर से पेपर आउट कर एक कागस पर आंसर की लिख कर वाटसेप पर इंदुबाला और अन्य परीकशार्थियों को भेजा पुलिस टीम में सिरोही कोथवाली के C.I.A. राजेंद सिंग राजपुरोहित अनादरा थाना अधिकारी गीता सिंग तथा कॉंस्टेबल हरी राम सुखदेव देवेन सिंग शामिल थे